नमस्कार, आप देख रहे हैं MoneyManch. दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूं एक बिल्कुल नई इन्वेस्टमेंट जानकारी के साथ। दोस्तों, ICICI प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड की स्कीमें बहुत ही अच्छा रिटर्न दे रही हैं। अगर टॉप पाँच स्कीम का रिटर्न देखा जाए तो ये बहुत ही अच्छा रहा है। तीन साल में इन स्कीमों ने निवेशकों का पैसा तीन गुना से लेकर चार गुना तक कर दिया है। इन स्कीमों ने लंपसम इन्वेस्ट करने वालों के साथ साथ एसआईपी करने वाले निवेशकों को भी काफी दमदार रिटर्न दिया है। दोस्तों, इसीलिए आज हम बात करेंगे ICICI प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड की पांच शानदार स्कीमों के बारे में जो टॉप परफॉर्मर रही हैं। इन स्कीमों को तीन साल के एनुअल रिटर्न के आधार पर चुना गया है। तो चलिए जानते हैं इन स्कीमों की डिटेल्स। हमारी पहली स्कीम है ICICI Prudential commodities fund direct plan. यह एक थीमेटिक फंड है। दोस्तों, ICICI प्रूडेंशियल कमोडिटीज फंड ने निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज चार लाख छब्बीस हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख अठासी हजार रुपए हो गए होते। ICICI प्रूडेंशियल कमोडिटीज फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न चौंतीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत का है। इसका तीन साल का एवरेज रिटर्न बासठ दशमलव एक तीन प्रतिशत का है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है तीन दशमलव चार छह प्रतिशत का। हमारी दूसरी स्कीम है ICICI Prudential infrastructure fund direct plan. यह एक सेक्टरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है। दोस्तों, ICICI प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज तीन लाख तीस हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख तिरानवे हजार रुपए हो गए होते। ICICI प्रूडेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न चौदह दशमलव शून्य नौ प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का एवरेज रिटर्न पंद्रह दशमलव शून्य एक प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है अड़तालीस दशमलव आठ छह प्रतिशत का। हमारी तीसरी स्कीम है ICICI Prudential small cap fund direct plan. यह एक स्मॉल कैप फंड है। दोस्तों, ICICI prudential small cap fund ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज तीन लाख इक्कीस हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख सड़सठ हजार रुपए हो गए होते। ICICI Prudential small cap fund के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न सोलह दशमलव तीन पाँच प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का एवरेज रिटर्न चौदह दशमलव नौ दो प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है सैंतालीस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत का। हमारी चौथी स्कीम है ICICI Prudential technology fund direct plan. यह एक सेक्टरल टेक्नोलॉजी फंड है। दोस्तों, ICICI प्रूडेंशियल टेक्नोलॉजी फंड ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज तीन लाख तेरह हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख इकतीस हजार रुपए हो गए होते। ICICI प्रूडेंशियल टेक्नोलॉजी फंड के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न इक्कीस दशमलव पाँच नौ प्रतिशत का है। इसका पाँच साल का एवरेज रिटर्न बाईस दशमलव दो चार प्रतिशत का है और पिछले तीन साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है छियालीस दशमलव दो एक प्रतिशत का। हमारी पांचवी स्कीम है ICICI Prudential India opportunities fund direct plan. यह एक थीमेटिक फंड है। दोस्तों, ICICI Prudential India opportunities fund ने भी निवेशकों को काफी अच्छा रिटर्न दिया है। अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले एक लाख रुपए लंपसम इन्वेस्ट किए होते तो वो आज दो लाख अट्ठानवे हजार रुपए हो गए होते। वहीं पर अगर किसी ने इस फंड में तीन साल पहले पाँच हजार रुपए की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती तो वो आज दो लाख पैंसठ हजार रुपए हो गए होते। ICICI Prudential India opportunities fund के रिटर्न्स पर नजर डालें तो इसका ऑल टाइम एनुअल रिटर्न उन्नीस दशमलव दो एक प्रतिशत का है। इसका तीन साल का एवरेज रिटर्न तैंतालीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत का है और पिछले एक साल की बात करें तो इस फंड ने रिटर्न दिया है आठ दशमलव तीन शून्य प्रतिशत का। इस प्रकार ICICI प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड की इन स्कीम ने निवेशकों को पिछले तीन साल में काफी अच्छा रिटर्न दिया है। इन म्यूचुअल फंड्स में मिनिमम इन्वेस्टमेंट एसआईपी के जरिए सौ रुपये और लंपसम पाँच हजार रुपये कर सकते हैं, यानी आप सौ रुपये के छोटे से अमाउंट से इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप जितना चाहे उतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आपको ICICI प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड्स की यह जानकारी कैसी लगी, इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा आप कौन से म्यूचुअल फंड्स के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में निवेश करने के तीन तरीके होते हैं। पहला फंड कंपनी की वेबसाइट, दूसरा ब्रोकर के थ्रू और तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के द्वारा। अगर आप मोबाइल ऐप के जरिए निवेश करना चाहते हैं तो Upstox का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस पर क्लिक करके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करके डायरेक्ट इन्वेस्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।